शहर के नुतन स्कूल के ग्राउंड में भरती है रात में दारू की महफिलें। युवा खिलाड़ियों और भविष्य खिलाड़ियों को उठानी पड़ती है सुबह खाली बोतलें। नियमित सराव को आता है वेद खिलाड़ियों ने की प्रशासन से गुहार। हिंगणघाट शहर के नुतन स्कूल ग्राउंड ने शहर को राष्ट्रीय अंतर्राष्ट्रीय खिलाड़ी दिए हैं। इस ग्राउंड ने चंद्रशेखर आत्राम जैसे अंतर्राष्ट्रीय खिलाड़ी दिए हैं। परंपरागत क्रिकेट जैसे खेल का नियमित सराव किया जाता है। हिंगणघाट के भविष्य के खिलाड़ी सुबह शाम अपना पसीना बहाते हैं। उसके साथ जूडो के खिलाड़ी भी प्रैक्टिस करते हैं। वहाँ भी राष्ट्रीय स्तर के खिलाड़ियों की उत्पत्ति हुई है। सभी खिलाड़ियों के साथ वरिष्ठ खिलाड़ी भी अपने जूनियर खिलाड़ियों को मार्गदर्शन देते हैं। तब शहर के मदिरा प्रेमियों ने रात में मैदान पे आतंक मचाया है। सुबह प्रैक्टिस पे आते ही दारू की बोतलें, प्लास्टिक ग्लास, खाद्यपान सामग्री के पैकेट ग्राउंड से दूर करना पड़ता है। अभी ये खिलाड़ियों का रोज का काम हो चुका है। जो नन्हे बच्चे दारू को हाथ तक नहीं लगाते, तब उनको रात के समय शहर के मदिरा प्रेमियों ने फर्स्ट की बोतलें उठा के ग्राउंड से दूर करना पड़ता है। तब छोटे बड़े सभी नूतन स्कूल के ग्राउंड के खिलाड़ी शहर के मदिरा प्रेमी से परेशान हैं। स्वच्छ भारत मिशन के संदेश की ग्राउंड की दीवारों पे बहुत बड़ी पेंटिंग दिखती है, लेकिन स्वच्छता दूर तक नहीं दिखती है। हिंगणघाट नगर पालिका के नगराध्यक्ष भी जो एक वक्त में प्रख्यात क्रिकेट खिलाड़ी थे, तब खिलाड़ी के नाते ग्राउंड की स्वच्छता का प्रश्न अभी उनका दायित्व बनता है। उसके साथ ही हिंगणघाट पुलिस प्रशासन में नवनियुक्त पुलिस निरीक्षक भानुदास पिंदुरकर भविष्य के खिलाड़ियों को जो परेशानी हो रही है, उनको क्या न्याय देते हैं, यह देखना होगा। शहर में नियुक्ति होते ही जो कार्रवाई का दौर चलाया है, उससे शहर में सभी की अपेक्षाएं बढ़ गई है। हिंगणघाट से रवि नरकर की रिपोर्ट, INBCN news, nagpur.